ये गीत सुनते ही चेहरे खुशी से खिलने लग जाते हैं और मुंगफली रेवडियों के साथ गचक की भीनी भीनी सी खुश्बू को साथ ले आते हैं पोह मास के अंतिम दिन मनाया जाने वाला लोडी का यी पर्व उत्तर भारत का एक प्रसिद्ध त्योहार है यह त्योहार मकर सक्रांती के एक दिन पहले यानि 13 जन्वरी को पड़े चाव और हर्श उल्लास के साथ मनाया जाता है लोडी के इस पावन दिन में लोगों में दिन भर पतंग बाजी की प्रतियोगिता होती है इस समय रेवडी, मुंगफली, गजचक आदि खाये जाते हैं इस दिन का विशेश महत्व ये भी माना जाता है कि जिन परिवारों में लड़की का विवाह होता है अथवा जिने पुत्र प्राप्ती होती है वे खुशी के साथ अपने रिष्टेदारों और आस पडोस में बराबर बराबर लोडी का सामान बाढ़ते हैं और देर रात तक लकडिया इकठी करके आग जलाकर पूजा भी की जाती है और कड़कड़ाती सर्दी से बचने के लिए ये सहायक भी सिद्ध होती है लोग अगनी के चारो ओर चक्कर लगाते हैं और नाचते गाते हैं इस्तियोहार के साथ बहु प्रचलित कहानिया भी जुड़ी हुई है कहती हैं कि दक्ष प्रजापती की पुत्री सती के योगा अगनी दहन की याद में ही ये अगनी चलाई जाती है लेकिन एक दंध कहानी ये कहती है कि एक दूला भट्टी नाम का टाकू था जो एक तरह का गरीबों का मसीहा भी था और आर्थिक तोर पर गरीब लोगों की मदद करता था और दूला भट्टी ने ही एक प्रामण परिवार की दो गरीब लड़कियों की शादी भी करवाई शादी की विवस्था के लिए देर रात होने पर कुछ लकडियां इकठी करके रोशनी की और शादी में शगुन के तौर पर उन्हें एक से शक्कर दी इसी दिन से ये प्रथा हमारे समाज में चली आ रही है दोस्तों चाही कहानिया कुछ भी कहें ये आज हम सब का कर्तव्य बनता है कि हम अपनी सोच में नए विचारों का आगास करें साथ ही बेटी और बेटी में भेदभावाली अपनी सोच का अंत करें तो आईए इस त्योहार पर कुछ बदलाव करें केवल बेटे के पैदा होने पर ही नहीं बलकि बेटी पैदा होने पर भी लोडी का त्योहार इसी तरह धूमधाम से मनाए ताकि हमारा देश, हमारा समाज और भी जादा उन्नत हो दिल की खुशी और अपनों का प्यार मुबारक हो आपको लोडी का त्योहार आध समस्त IMC परिवार आप सब को लोडी के पावन तयोहार की धीर सारी शुब कामनाई देता है जिल लोगों ने IMC बिजनस पेज को सब्सक्काइब नहीं किया है वो कृपईा हमें सब्सक्काइब करें और सब्सक्काइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले